वेलकम तू माई चैनल सबस्तूम फैबरी कार्ट आज हम आपको मास बनाना बताएंगे मास के लिए हमने कौटन का कपड़ा लिया है मास की लेंध हमारे दस इंच लंबी है छे इंच ओड़ी है अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भ है यह हमारे दोनों पीस निकल गए है सीधे पर सीधा रखेंगे पहला हम इसे विर्थ में फोल्ड करेंगे फिर हम इसे लेंध में फोल्ड करेंगे इस साइड से हमारा बंद आ रहा है उस साइड पर हमें 1 इंच का मार्क लगाना है एक इंच से !!" शेवामाल करेंगे फिर जिस साइड से हमारा खुला हुआ है उस साइड से हम एक इंच अंदर आएंगी इन दोनों को यहां इस तरह से मिला देंगे फिर हल्का सा कर्ब भी देंगे अगे और यहां से इस तरह से गोल यह हमारे मास्की कर देंगे हुलाई के साथ काटेगा यहां से इस तरह से हम इसके दूसरे वाले साइड को भी काट लेंगे आए अब हम आपको इसकी सिलाई का तरीका बताते हैं कि इसकी सिलाई का तरीका बताते हैं जिसकी शक इस तरह से निकल कर आई और हमारा लास्टी जिसकी लेंद हमने चेंज की लिए एक प्रीस के लिए हम चेंज की है दूसरा भी हमारा चेंज का अब हम इसको इस तरह से यहां रख करके ऐसे करके यहां हम पिन कर रहे हैं मतलब यहां पर हमें सिलाई लगाने के इनको पहले से मास्क सीने से पहले हम लास्टी को अपने हास्टी ताके से जैसे हमें आसान लगे वैसे हम इसको सी लेंगे यह हमारा मास्क यह हमने लास्टी को पिनों के तुरूर को कदा हमने स्लाई मेशन के जरीए रोख दिया अब हम इसको इस तरह से यहां सीधे रखेंगे सीधे की सीधा और यहां से यहां से स्टिच करके बस थोड़ा सा पोशन छोड़ेंगे बाहर निकालने के लिए आईए हम अब आपको इसके सलाई का तरह दो कि अब आपको अब आपको अब सबसे आसान तरीका मावसी रोख अगर आपको वूजियों पसंद आई हो तो लाइकों शेयर जरूर कीजिएगा अगर कोई कमी हो तो कमेंट बाक्त जरूर बताईए गो के बाद यह हमारा सलाई के बाद अब हमने इसको थोड़ा सा खुला छोड़ा था इसे बाहर निकालेंगे यह हमारा मास तयार है हम इसे यहां से वी ऐसे अंदर के तरफ पूल करके सलाई लगा देंगे अभी और हमारा इस तया